यदि आप वही कर रहे हैं जो आप हमेशा से करते आए हैं तो आपको उतना ही मिलेगा जितना हमेशा से मिलता आया है। तो आइए मिलकर कुछ ऐसा करते हैं जो आपने आज तक नहीं किया। अगर आपने बारहवीं परीक्षा पास कर ली है तो हो जाइए तैयार। एसएससी दे रहा है CHSL के जरिए सरकारी नौकरी पाने का एक सुनहरा मौका। CHSL में अपनी 100% सिलेक्शन सुनिश्चित करने के लिए आज ही ज्वाइन करें SSC MAKER का श्योर सिलेक्शन बैच, जिसमें आपकी सभी क्लासेस अनुभवी अध्यापकों के माध्यम से एकदम बेसिक से चलाई जा रही हैं। तो अधिक जानकारी के लिए डाउनलोड करें SSC MAKER का ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें।
नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं सोनी चौधरी एक बार फिर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार SSC MAKER में। तो आइए डिस्कस करते हैं आज का पार्ट नंबर 46, जो आपके साइंस के एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, जिनकी संभावनाएं हैं। प्रीवियस पेपर आधारित ये आपका सीरीज है, जो आपके CGL, CHSL, CHL, MTS सभी एग्जाम्स में, रेलवे, यूपी पुलिस, दिल्ली पुलिस या CRPF जो भी आपका एग्जाम है, सभी के लिए इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चंस आपके लिए हो जाएंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन को बड़े ध्यान से आपको समझना है, देखना है कि किस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। किसी पिंड के उस गुण धर्म को क्या कहा जाता है जिसे वह सीधी रेखा में विराम या एक समान गति की स्थिति में परिवर्तन करने का विरोध करता है। कहना क्या चाहता है कि उस गुण धर्म को हम क्या कहेंगे जिससे वह सीधी विराम रेखा या एक समान गति की दिशा में उसके परिवर्तन का विरोध करे। यानी कि कोई अगर वस्तु है, ये अवस्था में है, विराम अवस्था में है, कोई वस्तु है, अगर आप इसको गति की अवस्था में लाना चाहते हैं तो ये इसका विरोध करती है। ठीक है, कोई वस्तु गतिमान है, आप इसको रोकना चाहते हैं तो इसका विरोध करती है, तो इसको हम क्या कहेंगे? इसको जड़त्व या इनर्शिया इसको कहा जाता है। इसके बारे में मैं बहुत सारे एग्जाम्पल आपको दे चुका हूं, पहले भी मैंने आपको बताया था। एक पेड़ की शाखा की डाल से मैंने आपको समझाया था कि अगर आप एक पेड़ की शाखा को ऐसे खींचते हैं, उस पर फोर्स लगाते हैं, तो वो विरोध करती है किसका? गति का विरोध करती है। वो उसी अवस्था में रहना पसंद करती है जिस अवस्था में वो है। तो ये क्या है? ये जड़त्व का नियम है, इनर्शिया ऑफ लॉ इसको कहा जाएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर बी सही हो जाएगा। कौन सा? ऑप्शन नंबर बी सही होगा, जड़त्व का नियम। चौराहे पर पानी के फुहारे में गेंद नाचती रहती है, इसका रीजन क्या है? पानी का वेग अधिक होने से दाब घट जाता है, पानी का वेग अधिक होने से दाब अधिक हो जाएगा, पानी के पृष्ठ तनाव के कारण, पानी की शायनता के कारण। The ball keeps dancing in the spray of water at the interactions because, तो ये किसके कारण से? The pressure decrease as the velocity of water increase due to high velocity of water, the pressure because high.
Due to surface tension of water, due to be viscosity of water. तो किसके कारण से ये ऐसा होता है? तो ध्यान रखिएगा ये हो जाएगा पानी का वेग अधिक होने से दबाव घट जाता है। क्या घट जाता है? पानी का जो वेग है इसका दबाव होने से, अधिक होने से दाब घट जाएगा, तो वो क्या हो जाएगा, फुहारे में गेंद नाचती रहेगी, ठीक है ना। चलिए, पानी की बूंदों को तेलीय पृष्ठ पर ना चिपकने का कारण क्या है? तेलीय पृष्ठ पर पानी की बूंदें नहीं चिपक पाती, ये आसंजक बल के कारण, पृष्ठीय तनाव के कारण आपस में नहीं मिल सकते, तेल की अपेक्षा जल हल्का होता है। The reason why water drop to be not stick only oily surface is lack of adhesive forces के कारण, सरफेस टेंशन के कारण, या can not mix with each other के कारण, या और रीजन है what is the lighter than oil, यानी कि ऑयल से वो हल्का होता है, ध्यान रखिएगा। तो क्वेश्चन नंबर थ्री इसका आंसर हो जाएगा आपका आसंजक बल का अभाव, lack of a adhesive force जिसको कहा जाता है, यानी कि आसंजक बल जिसको हम कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए सही हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्त्रियों की आवाज पुरुषों की अपेक्षा सिरिल यानी कि क्या होती है, पतली होती है, क्योंकि स्त्रियों की आवाज की आवृत्ति अधिक होती है, की तरंग दैर्ध्य अधिक होता है, का आयाम अधिक होता है, का वेग अधिक होता है। The voice of women is shrill than that of man because the voice of women have more frequency, has longer wavelength, has greater amplitude, has a higher velocity. तो ये किसके कारण से ऐसा होता है? जो स्त्रियों की आवाज़ है पुरुषों की अपेक्षा कैसी हो जाएगी, सिरिल हो जाएगी, यानी कि पतली हो जाएगी, क्योंकि इनमें क्या होता है, ध्यान रखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें जो आवृत्ति होती है ये अधिक होती है, ठीक है ना। फ्रीक्वेंसी आवृत्ति अगर अधिक होगी तो आवाज़ पतली होगी, आवृत्ति अधिक नहीं होगी तो आवाज़ आपको भारी सुनाई देगी। पुरुषों की जो आवाज़ है ये आपको क्या होती है, आ, मोटी होती है। इसका रीज़न क्या होगा, एक रीज़न इसका ये हो जाएगा कि उनकी जो फ्रिक्वेंसी है बोलने की वो थोड़ा आ, कम होती है, आवृत्ति उनकी कम होती है, जिसके कारण से वो आपको कैसा महसूस होगा कि इनकी जो आवाज़ है थोड़ा मोटी है, यानी कि आवृत्ति कम होने के कारण, आवृत्ति ज़्यादा होने के कारण, स्पीड ज़्यादा होने के कारण वो आपको बहुत ही पतली और बारीक आपको सुनाई देने वाली है, ठीक है। चलिए, किसी लेजर में सभी परमाणु प्रकाश तरंगे उत्सर्जित करते हैं एक ही आवृत्ति के, एक ही आयाम के, एक ही कला फेज के या उपयुक्त सभी। All the atom is a laser emit lights waves some frequency of the same dimension of the same phase all of the above. ठीक है, तो किसी लेजर में सभी परमाणु तरंगे उत्सर्जित करता है, ये किसके कारण से होगा? एक ही आवृत्ति के कारण, एक ही आयाम के कारण, आ, या एक ही कला फेज के कारण, या उपयुक्त सभी। तो ध्यान रखिएगा ये उपयुक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है ना, तो इसमें आपको ध्यान रखना है एक ही आवृत्ति, एक ही आयाम, एक ही कला के कारण ऐसा होने वाला है। ठीक है, तो all the atoms in a laser emit light waves, तो ये किसके कारण से होगा? ऑल ऑफ अबव के कारण ये ऐसा होने वाला है। क्वेश्चन नंबर फाइव हो जाएगा इसका डी। चलिए, जल में सामान्य लवण कॉमन साल्ट के घोल में होता है। सोडियम और क्लोरीन के प्राकृतिक अणु, सोडियम के ऋणात्मक आयन एवं क्लोरीन के धनात्मक आयन, सोडियम के धनात्मक आयन और क्लोरीन के ऋणात्मक आयन, सोडियम के क्लोरीन के अणु। ध्यान रखिएगा, common salt solution water contains natural molecules of sodium and chloride या क्लोरीन जिसको कहेंगे, negative ions of sodium and positive ion of chlorine, positive ions of sodium and negative ion of chlorine, molecule of sodium chlorine, ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का यहाँ पर आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सी, सोडियम के धनात्मक और आयन के क्लोरीन ऋणात्मक आयन, इसका ऑप्शन नंबर सी होगा। ठीक है, चलिए, समान ताप और दाब पर गैसों के समान अध्ययन पर समान अध्ययनों में अणुओं की संख्या समान होती है। यह किसी नियम के अनुसार बॉयल का नियम है, चार्ल्स का नियम है, डाल्टन का नियम है या एवोगाद्रो की परिकल्पना है। Equal volumes of gases at the same temperature and pressure contain the same number of molecule, it is according to any rules. तो ये किसके कारण होगा ऐसा? तो ध्यान रखिएगा ये बॉयल्स लॉ के कारण होगा, ये चार्ल्स के कारण होगा, ये डाल्टन के कारण होगा या एवोगाद्रोज हाइपोथेसिस के कारण ये ऐसा होने वाला है। ठीक है, तो समान दाब पर समान गैसों के समान आयतनों से अणुओं की संख्या कितनी हो जाएगी? ये हो जाएगी आपकी क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन नंबर एवोगैड्रो की परिकल्पना, यानी कि डी इसका सही हो जाएगा। कितना? डी इसका सही होगा, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, सुरक्षा की दृष्टि से खाना पकाने वाली एलपीजी की गैस सिलेंडरों में क्या भरकर गैसों को गंध युक्त बनाया जाता है? हेलियम है, अमोनिया है, मार्केप्टन है, ईथर है। From the point of view of safety the gas is made smelly, Smiley by filling it in the LPG gas cylinder for cooking. सुरक्षा की दृष्टि से खाना पकाने वाले एलपीजी गैस सिलेंडर में क्या भरकर गैस में को गंध युक्त बनाया जाता है? तो गंध युक्त बनाने के लिए इसमें मरकैप्टन का यूज हम करते हैं। जैसे आपने घरों में देखा होगा ना कि जब घरों में गैस लीकेज हो जाता है तो उसमें दुर्गंध आती है, स्मेल आती है। वो स्मेल जो होती है वो किसके कारण से होती है? मरकैप्टल जो उसमें यूज की जाती है गैस। उसका सिर्फ इतना ही कार्य है कि वो आपको इंडिकेट करे कि भाई जो गैस है इसमें कोई प्रॉब्लम है, या तो ये लीकेज है या कोई अन्य दूसरी प्रॉब्लम है, और कोई इसका यूज उसमें नहीं होता, सिर्फ यही इतना सा ही यूज उसका होने वाला है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका सही होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जलते पेट्रोल को पानी नहीं बुझा पाता क्योंकि पेट्रोल और जल के मिश्रण से ज्वलनशील रसायन उत्पन्न होता है। जलता हुआ पेट्रोल पानी को तुरंत भाप बना देता है। आ, अपने सापेक्ष कम घनत्व के कारण पेट्रोल पानी पर तैरता है। जलते हुए पेट्रोल से संपर्क जल ऑक्सीजन छोड़ता है जो जलने में सहायक होता है। ठीक है, water can not excusing burning petrol because a mixture of petrol water produce an a flammable इसको कहा जाता है। तो जो पेट्रोल है, जलते पेट्रोल को पानी नहीं बुझा पाता, इसका रीजन क्या बनता है? इसका रीजन ये हो जाता है कि जो पानी है अपने सापेक्ष कम घनत्व के कारण पेट्रोल पानी पर तैरता रहता है, यानी कि जो पेट्रोल होगा इसका घनत्व या डेंसिटी जिसको बोला जाता है ये कम होती है, जिसके कारण से वो उसके ऊपर तैरता दिखाई आपको देगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, कांच को गहरा नीला रंग किससे मिलता है? कोबाल्ट ऑक्साइड से, क्यूफ्रिक ऑक्साइड से, फेरिक्स ऑक्साइड से या निकल ऑक्साइड से। What gives dark blue colour to be the glass? ये कोबाल्ट ऑक्साइड होगा, ये क्यूप्रिक ऑक्साइड होगा, ये फेरियस ऑक्साइड होगा या निकल ऑक्साइड ये होने वाला है। ठीक है ना, तो ध्यान रखिएगा इसमें ऑप्शन नंबर टेन आपका हो जाएगा। कांच का जो गहरा रंग है किसके कारण से ऐसा होता है? तो ध्यान रखेंगे क्वेश्चन नंबर टेन का ए, कोबाल्ट ऑक्साइड के कारण से ये ऐसा होता है। किसके? कोबाल्ट ऑक्साइड के कारण से ये ऐसा होने वाला है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से एस ओ टू प्रदूषण का सर्वोत्तम सूचक है, किस प्रदूषण का? बायोफाइड है, लाइकेन है, टेर, टेरी, टेरिडोफाइड है या सेवाल है। Which of the following is the best indicator of pollutions? ये प्रदूषक का सबसे सर्वोच्च सूचक इसको कहा गया, ये है लाइकेन। क्या है ये? लाइकेन है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए द्विनिषेचन, डबल फर्टिलाइजेशन जिसको फर, फर्टिलाइजेशन होता है वैसे ही, ठीक है, निषेचन जिसको हम कहते हैं, मुख्य लक्षण है ब्रायोफाइट्स का, टेरिपोफाइट्स का, जिम्नोस्पर्म्स का या आवर्त बीजियों का। डबल फर्टिलाइजेशंस Is the main feature of, ये किसका हो जाएगा? द्विनिषेचन। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, तो ये किसका हो जाएगा? ये हो जाएगा टेरिडोफाइट्स का। किसका? टेरिडोफाइट्स इसको कहा जाता है, जो द्विनिषेचन प्रक्रिया होती है। निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी के कारण मसूड़ों से रक्त आता है और दांत हिलने लगता है? Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D. Due the, due to the deficiency which of the following vitamins gums germs bleed and teeth start moving. किसके कारण से आपके मुंह से दांत हिलने लगेंगे और मसूड़े से रक्त आना स्टार्ट हो जाएगा? अच्छा क्वेश्चन, इसको आप लिखिएगा। ये विटामिन सी की कमी के कारण ऐसा होगा। किसकी? विटामिन सी की कमी के कारण से। आपने काफी लोग देखे होंगे जिनके मुंह से जो आप देखते होंगे ब्लड आपको दिखाई देता है या उनका जो दांत है ये हिलने प्रारंभ कर देते हैं, तो ये लैक ऑफ या डिफिशियंसी ऑफ विटामिन सी के कारण ऐसा आपको देखने को मिलने वाला है। ईसीजी क्या है? ईसीजी ये क्या होता है? एंडोस्कोग्राफ इसको कहेंगे, इलेक्ट्रोसेफेलोग्राफ इसको कहा जाएगा, या इलेक्ट्रॉन कार्डियोग्राफी इसको कहा जाएगा, या इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी इसको कहा जाता है। तो काफी अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 14, इसको हम कहते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी, ईसीजी। क्या कहेंगे? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी इसको कहा जाता है। इसके नाम से ही आप इसको मैच कर सकते हैं, इलेक्ट्रियो, इलेक्ट्रिकल कार्डियोग्राफी इसको कहा जाता है। मलेरिया मादा एनफ्लीज से फैलता है, इसकी खोज सबसे पहले किसने की थी? रॉबर्ट कोच ने, रोनाल्ड रोस ने, एडवर्ड जेनर ने या लुई पास्चे ने। Malaria is separate by the female Anopheles who discovered in first. Robert Koch है, रेनाल्ड रोस है, एडवर्ड जेनर है या लुइस पास्चे है। क्वेश्चन नंबर आपका हो जाएगा 15, क्वेश्चन नंबर 15 का आपका ऑप्शन हो जाएगा बी, रोनाल्ड रोस इसका आंसर होगा। तो ये आपका ऑप्शन नंबर बी। तो मलेरिया और मादा एनफ्लीज मच्छर जो है किससे फैलते हैं? ये रोनाल्ड रोस के आ, किससे आ, इससे ये फैलते हैं। ध्यान रखिएगा, इसकी जो खोज की थी रोनाल्ड रोज ने इसकी खोज की थी। ठीक है, जो क्वेश्चंस आपको बार बार वहां पर आपको देखने को मिलेगा। कभी कभी ये मादा जो मच्छर से क्वेश्चन पूछा जाता है कि वो मादा होता है या नर होता है, ठीक है, जिससे मलेरिया फैलता है। आपका आज का क्वेश्चन ये है, आपको बताना है कि मलेरिया जो है ये किस प्रकार की बीमारी है, जीवाणु है, विषाणु है, फंगस है, प्रोटोजोआ है, किस प्रकार की है। आपको कमेंट में सभी बच्चों को आंसर करना होगा। तो ये था आज का आपका टोटल 15 क्वेश्चन यहाँ पे यहाँ पर हमने डिस्कस किए हैं। साथ ही साथ आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पर हम फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीनों के क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं जो आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। और ध्यान रखना, यहाँ पर आपका CHSL के लिए श्योर सिलेक्शन बैच चला हुआ है, जिसमें कंप्लीट आपको वीडियो क्लासेस मिलेगी, क्लास नोट्स मिलेंगे, एक्सपर्ट फैकल्टी मिलेगी, डाउट सेशन आपको मिलेगा, ध्यान रखिएगा। ठीक है, संपूर्ण क्लास बिल्कुल बेसिक से होगी, मात्र टू डबल नाइन में ये आपको दिया जा रहा है। ठीक है ना, टू डबल नाइन में आपको दिया जा रहा है, ध्यान रखिएगा। 20 मई से ये ऑफर आपका यहाँ पर लागू होता है।
आपको ध्यान रखना है कि CRPF स्पेशल बैच में आपको यहाँ पर कंप्लीट वीडियो रिकॉर्डेड है, क्लास नोट्स है, CGL के लिए आपको ये भी यहाँ पर संकल्प बैच दिया गया है और उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए भी आपका यहाँ पर स्पेशल बैच है जिसमें मैथ्स, रीजनिंग, हिंदी सभी क्लासेस आपको बेसिक से मिलेंगी, ठीक है ना। इसमें बिल्कुल मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में सारी क्लासेस आपको मिलने वाली है। अगर हम बात करते हैं आपके आ, क्लासेस की, तो रात आठ बजे आपकी क्लासेस चलती है अजय सर के द्वारा। लाइव आपकी एक क्लास होती है जिसमें बेसिक से ये सारी चीज़ें कराई जाती हैं। यूट्यूब पे ये लाइव क्लासेस चलती हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इसी में आपको ध्यान रखना है कि सुबह छः बजे आपकी करंट अफेयर्स की क्लास है और आपका ग्यारह बजे जी के जी एस की क्लास होती है, चार बजे आपकी रीजनिंग की क्लास होती है, पाँच बजे आपकी हिंदी की क्लास है भाई, और आपका आठ बजे आपकी ये क्लास होती है जो आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगी। कुछ लिंक आपको दिए गए हैं जिसके द्वारा आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। सबसे ऊपर जो ये लिंक है ये आपका एप्लीकेशन का लिंक है, ठीक है, जो आप यहाँ से एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, और ये गूगल का आपको लिंक दिया गया है, ठीक है। आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, आप हमें फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, ये फेसबुक का लिंक आपको दिया गया है, ये आपका ट्विटर का लिंक है भाई, टेलीग्राम का लिंक है, इस पर आप हमें टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। ये आपका ट्विटर का लिंक है, आप हमें ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं। सबसे नीचे जो लिंक दिया गया, ये आपको जो लिंक दिया गया ये दिया गया है किसका, ये दिया गया है यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने का और बेल आइकन को बटन को दबाने का, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो आपको ये यहाँ से सारी वीडियो आपको इस लिंक के माध्यम से मिल जाएगी। SSC maker यूट्यूब पर आप जाएं, ठीक है। तो ये था आज का आपका सेशन, आपको कैसा लगा ज़रूर बताएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।